अलो फूडीज, लेट्स मेक इस स्टफ मसाला पूरी, ये नोर्मल पूरी से डिफरेंट होती है, अगर आपको ट्रैवल करना पसंद है, आप किसी लंबे सफर में जा रहे हैं, तो आप इसको साथ में लेकर जा सकते हैं, इसे तीन से चार दिन इंजोई कीजिए, ये पाउडर और ग्रीन चिली, हलका हलका पानी डालके एक अच्छी सी स्टफिंग रडी करेंगे, अब हम एक डो लगाएंगे, जिसके लिए हमें यूज करेंगे, दो कप मैदा, एक कप आटा, अजवायन, जो अजवायन होती है, वो डजेशन के लिए अच्छी होती है, तो आट कर भी सकते हैं, एड करेंगे सोल्ट, फिर डालेंगे थोड़ा सा गरम तेल, इसको चिससे मिक्स करेंगे, अब थोड़ा करके पानी एड करेंगे, और एक अच्छा सा डो राइडी करेंगे, जैसे नॉर्मन पूरी का सोफ सा डो लगाते हैं, बिल्कुल वैसे ही, अब आप इसको गरम तेल के अंदर फ्राइ करेंगे, मीडियम टू हाई फ्लेम के अंदर, जो यह पूरी होती हैं, बिल्कुल फुली फुली बनकर रैडी होती हैं, तो आप सारी पूरी बेल कर यहां फ्राइ कर लीजिएगा, यह जो पूरी होती हैं, वो कचोरी से डिफरेंट ह होती हैं, क्योंकि यह सोफ्ट होती है, जो कचोरी होती है, वो खाने में थोड़ी हाड होती है, आप इसको गरमा गरम सर्फ कीजिए, एक अचार के साथ, दही के साथ, या फिर आलू की सबजी के साथ, एन इस रेडी, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक, शे